ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आइए जानते हैं साढ़े सात साल बाद किस राशि के लोग शनि के प्रकोप से होने वाले हैं मुक्त और किन राशि वालों के अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे। हर व्यक्ति को अपनी पूरी उम्र में कम से कम तीन बार शनि साढ़े साती का सामना करना ही पड़ता है। लेकिन ये जरूरी नहीं कि शनि की ये दशा सभी के लिए बुरी ही हो। कुछ लोगों के लिए शनि साढ़े साती वरदान भी साबित होती है। अब किस व्यक्ति पर शनि साढ़े साती का कैसा असर पड़ेगा, ये तो व्यक्ति विशेष की कुंडली पर निर्भर करता है। मंद गति के कारण शनि एक राशि से दूसरी राशि में जाने में करीब ढाई साल का समय लेते हैं। ढाई साल बाद शनि 29 अप्रैल 2022 में अपनी राशि बदलने जा रहे हैं। शनि 2022 में कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। इस राशि में शनि का प्रवेश करीब 30 साल बाद होने जा रहा है। आपको बता दें, शनि इस राशि के स्वामी ग्रह भी है। शनि का कुंभ राशि में गोचर कुछ राशि वालों के लिए सुखद साबित होगा तो कुछ के लिए परेशानियां बढ़ाने वाला। शनि के राशि परिवर्तन से धनु राशि वालों को शनि साढ़े साती से मुक्ति मिल जाएगी। धनु राशि वालों के अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे। जो काम आपके शनि की महादशा के कारण रुके हुए थे वो बनने शुरू हो जाएंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने के आसार रहेंगे। इसके अलावा मीन राशि वालों पर शनि साढ़े साती शुरू हो जाएगी। मीन राशि के जिन जातकों की कुंडली में शनि शुभ स्थिति में नहीं है, उन्हें इस दौरान बेहद ही सतर्क रहना होगा। खासकर आर्थिक मामलों को लेकर आपको विशेष सावधानी बरतनी होगी। धन हानि होने की प्रबल संभावना है। स्वास्थ्य खराब हो सकता है। अकेले यात्रा करने से बचे। मीन के अलावा साल 2022 में मकर और कुंभ राशि वालों पर भी शनि साढ़े साती रहेगी। शनि ढैया की बात करें तो मिथुन और तुला राशि वालों को इससे मुक्ति मिल जाएगी। वहीं कर्क और वृश्चिक राशि वालों पर शनि की यह दशा शुरू हो जाएगी। बता दें कि शनि की दशा की अवधि ढाई साल की होती है। धन्यवाद।